नमस्कार दोस्तों, नमः शिवाय। jeevanjyoti चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज बात करूंगी सोमवती अमावस्या के विषय में, जिसका कि मुख्य विषय होगा कि आप फेरी किन किन वस्तुओं की लगा सकते हैं जिससे कि आपको अधिक से अधिक पुण्य प्राप्त हो। अक्सर ये, अ, प्रश्न मन में आता है कि मैं किस चीज़ की फेरी लगाऊं, किस वस्तु की, वस्तु की फेरी लगाऊं जिससे कि हमें अधिक से अधिक पुण्य फल प्राप्त हो। तो इस वीडियो में पूरी यही सामग्री के विषय में जानेंगे और मैं एक-एक करके बहुत सारी सामग्री बताऊंगी, आप लोग अपने हिसाब से इसका चुनाव कर सकते हैं। और ये सोमवती अमावस्या की जो सरल पूजा विधि है, किस प्रकार से करनी चाहिए, शुरू से लेकर पूरी पूजा विधि का चैनल पे वीडियो उपलब्ध है, आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। दूसरा वीडियो आपको मिल जाएगा कि आप पहली बार, दूसरी बार, तीसरी बार क्या नियम है विशेष, और यदि पीपल का वृक्ष नहीं मिल पाता है तो किस तरह से फेरी लगाएं, पूजन किस तरह से करें, इसका भी वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध है, आप लोग जरूर चेकआउट कीजिएगा। तो इस वीडियो में हम जानेंगे केवल सामग्री के विषय में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि इस बार सोमवती अमावस्या 20 फरवरी को पड़ रही है। अमावस्या की शुरुआत हो जा रही है 19 फरवरी को शाम तीन बजकर बीस मिनट पर और इसकी समाप्ति हो रही है 20 फरवरी को दोपहर एक बजकर एक मिनट पर। तो आइए अब बात करते हैं कि फेरी किस किस सामग्री की हम लोग लगा सकते हैं। चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, और वीडियो आपको उपयोगी लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में नमः शिवाय जरूर लिखिएगा। देखिए दोस्तों, जहां तक पुण्य की बात है, लाभ की बात है, तो ऐसा नहीं है कि श्रद्धा भक्ति से पूजन अर्चन हम करेंगे तो हमको पुण्य अवश्य ही मिलेगा। सामग्री की इसमें कोई विशेष बात नहीं होती है, लेकिन जहां तक फेरी लगाने की सामग्री की बात है, मैं बताती हूँ। इसमें हम तीन तरह की सामग्री से फेरी लगा सकते हैं, जैसे कि श्रृंगार की सामग्री, फलों से और पूजन से, पूजन की जो सामग्री होती है उसकी भी फेरी लगा सकते हैं। अब इसमें क्या-क्या कर सकते हैं, जैसा कि यदि पहले मैं ये भी बता दूं कि पहला और दूसरा और तीसरा, या जो भी बहनों का पहली बार, दूसरी बार, तीसरी बार का है, तो वो पहली बार धान पान, दूसरी बार हल्दी की गांठ और तीसरी बार सिंदूर की फेरी लगाएं। ये नियम है, हम लोगों के यहाँ यही होता है, तो मैंने बता दिया। अब बात आती है चौथी बार से, और फिर अनेकों बार आपका भगवान करे सौभाग्य बना रहे और आप अनेकों बार इसका पूजन अर्चन फेरी लगाएं और करें। तो मैं बता देती हूँ कि श्रृंगार की सामग्री में जैसा कि मैंने सिंदूर बताया, आप बिंदी की फेरी लगा सकती हैं, चूड़ी की फेरी लगा सकती हैं, जैसे कि कंघी है, शीशा है, और श्रृंगार की सामग्री में नेल पॉलिश है, यहाँ तक कि बिछिया है, आपके सामर्थ्य के बात है, वो अपने हिसाब से आप देख लीजिएगा, बिछिया की फेरी लगा सकती हैं। वस्त्र में जैसे आपने ब्लाउज का जो पीस आता है, कपड़े आते हैं, उनके भी आप फेरी एक एक करके लगा सकती हैं, लेके 108 ले सकती हैं यदि आपका सामर्थ्य है, उसकी भी आप फेरी लगा सकती हैं।
श्रृंगार की सामग्री में बालों में लगाने वाले हेयर बैंड वगैरह हैं, जो भी श्रृंगार हम लोग करते हैं उसकी आप फेरी लगा सकती हैं। श्रृंगार की सामग्री में जितनी भी सामग्री है, आलता है, इसकी भी फेरी आप लगा सकती हैं। तो इस तरह से बहुत सारी श्रृंगार की सामग्री आती है, तो इसमें आप जो भी आप चुनाव कर सकती हैं फेरी लगा। अब आती है बात फलों की, तो जैसे मौसम के हिसाब से जो फल होते हैं, तो आप फलों में केला है, सेब है, आंवला है, अंगूर है, तो इस तरह से जो भी आपको उपलब्ध हो, जैसे इस समय आंवले का जो ये पड़ रही है इस बार की सोमवती अमावस्या, तो आंवले की फेरी आप लोग लगाएं तो बहुत ही उत्तम होता है। मान लीजिए माघ मास में जो अमावस्या पड़ती है तो उसमें हम लोग जो तिल का लड्डू बना लेते हैं, छोटे-छोटे लड्डू, 108 लड्डू, उसकी फेरी ये बहुत ही ज़्यादा पुण्य को देने वाली होती है। तो मौसम के हिसाब से भी हम लोग फेरी लगाने का जो सामग्री होती है उसका चुनाव कर सकते हैं। अब बात आती है कि पूजन सामग्री, जैसे कि हल्दी की गांठ, तो ये जरूरी नहीं कि आपने दूसरी बार हल्दी की गांठ दी है तो फिर नहीं दे सकती हैं, आप हल्दी की गांठ की फेरी लगा सकती हैं। कपूर की जो टिकिया आती है उसकी आप लोग फेरी लगा सकती हैं। चंदन की डिबिया आती है उसकी फेरी लगा सकती हैं, या फिर चंदन को आप लोग 108 जगह उसको पैकेट में रखकर भी आप लोग फेरी लगा सकती हैं। ये सब पूजा सामग्री है, तो आप लोग इसकी फेरी लगाएंगी तो ये जब भी इनसे पूजन अर्चन होगा, जहाँ भी ये इस्तेमाल होगा तो आपको पुण्य मिलेगा। जैसे कि जो माता जी की चुंदरी होती है, जो वस्त्र वगैरह पूजा पे बिछाया जाता है, छोटी-छोटी चुंदरी होती है माता जी को या मूर्तियों पे, भगवान देवी देवता की तस्वीर पे उसको उड़ाया जाता है, वो भी आप लोग उस वस्त्र की भी फेरी लगा सकती हैं। हम लोग सिक्के की भी फेरी लगाते हैं, जैसे कि आपने एक, 108 फेरी लगानी होती है तो एक एक के, दो दो के या पाँच पाँच के, जो भी आप कर सकती हैं, तो इसकी भी आप सिक्के इकट्ठे कर लीजिए, इसकी भी फेरी आप लोग लगा सकती हैं। अब बात आती है, देखिए लौंग है, इलायची है, ये भी पूजा में इस्तेमाल होते हैं, इसकी भी फेरी लगा सकती है, या वैसे भी इस्तेमाल पंडित जी जिसको आप लोग देंगे, ब्राह्मण को, पंडित को, वो लोग इस्तेमाल कर लेंगे, इसकी भी फेरी लगा सकती है। अब अन्य सामग्री की भी मैं बात करूं तो आप लोग मूंगफली की फेरी लगा सकती हैं, मूंगफली के दानों की भी लगा सकती हैं फेरी। इस तरह से आप लोग जैसे सूखे मेवे हैं, आप लोग किशमिश की फेरी लगा सकती हैं, काजू की फेरी लगा सकती हैं, बादाम की फेरी लगा सकती हैं। कहने का मतलब सामग्री का कोई अंत नहीं, ऐसी ही सामग्री की फेरी लगाएं जो पूरी तरह से जिसको आप दे रही हैं उनके उपयोग में आ जाए, चाहे वो खाने पीने के उपयोग में आए, चाहे वो पूजा के उपयोग में आए, चाहे वो श्रृंगार के उपयोग में आए, लेकिन अच्छी जो भी वस्तुएं हो, ठीक हो, अच्छी हो, ऐसी ही वस्तुओं की फेरी लगाएं। कभी भी दान में कोई खराब वस्तु या जो उपयोग में ना आने लायक हो, ऐसी वस्तुओं की फेरी नहीं लगाई जाती है। तो इस तरह से हम लोग जो डली वाला नमक आता है इसकी भी फेरी लगाते हैं। हो सकता है कहीं-कहीं नियम ना हो, लेकिन हम लोग उसकी भी फेरी लगा लेते हैं। पूजा के आसन की फेरी लगा सकती हैं। आपका बहुत अधिक सामर्थ्य हो तो आप दीपक की जो दिया आता है उसकी फेरी आप लोग लगा सकती हैं।
इतनी सारी ये सामग्री हो गई। उसके बाद आप लोग जो फल में मैंने बताया उसमें आप किसी भी प्रकार के फल की फेरी लगा सकती हैं। अब पूजन में आप बड़े सामग्री जैसे आप आचमनी हो गई उसकी आप फेरी लगा सकती हैं। पूजन में जितनी भी चीज़ें इस्तेमाल की जाती हैं, जो पूजा के पात्र होते हैं उनसे भी वो भी खरीद कर आपका सामर्थ्य है तो उसकी भी फेरी लगा सकती हैं। आप जैसे स्वर्ण हो गया, चांदी हो गया, ये भी अपने सामर्थ्य की बात है, आप उसका भी फेरी आप खरीद के, जैसे कील है नाक की तो छोटी छोटी कील, इसको भी आप लोग खरीद के फेरी लगा सकती हैं। तो इस तरह से सूखे मेवे हो गए। बहुत ही सामग्री मैंने इतनी सारी बता दी, आप लोग इसमें से कोई भी सामग्री का चुनाव कर सकते हैं। जैसे कि मैंने सिंदूर बताया कि तीसरी बार हम लोग जब फेरी लगाते हैं तो सिंदूर तो ऐसा नहीं है कि फिर नहीं लगा सकती हैं, आप सिंदूर की भी फेरी दोबारा भी लगा सकती हैं, कभी भी लगा सकती हैं। चूड़ियों की फेरी भी कभी भी लगा सकती हैं। ये पहला, दूसरा, तीसरा नियम था, वो मैंने बता दिया। तो दोस्तों आप लोग को इतनी सामग्रियां पता चल गई। आप लोग माताएं बहनें इतनी भी सामग्री में से कोई भी सामग्री की फेरी लगाएं। पूजन विधि का वीडियो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा। आप सभी का अखंड सौभाग्य बना रहे ऐसी मैं कामना करती हूँ। फिर मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। नमः शिवाय।